शर्व मंगल मंगले सिवेशरवार्थ शादिके शरणने त्रियम्ब के गवरी नाराई अनी इनमोस्त थे प्यारे मित्रों जैशियरां जैमातादी मित्रों आज आप से चर्चा करेंगे 13 अप्रेल 2021 से लेकरके 1 अप्रेल 2022 के मद्द्ध में जो ग्रहनों का विवरण है जिसमें सूरी ग्रहन की आजम चर्चा करेंगे विदेश में दिखाई देंगे सूरी ग्रहन इस बर्स 2021 में भारत में कोई भी सूरी ग्रहन नहीं दिखाई देगा 10 जून 2021 जेश्ट मास के कृष्ण पक्ष की अमाउस्या के दिन गुरुवार को भारती समय के नुशार दोपार में एक बच करके 43 मिनट से और साम के 6 बच करके 41 मिनट तक अस्ट्रेलिया, बेलारूस, कनाडा, चीन, इत्यादी जगे सूरी ग्रहन देखा जाएगा दूसरा सूरी ग्रहन 4 दिसंबर 2021 मार्ग सीर्स मास के कृष्ण पक्ष की अमाउस्या भारती स्टेंडर्ट साइम के अगर हम बात करें तो भारत का जो समय है 10 बच करके 69 मिनट से ले करके 3 बच करके 7 मिनट तक आस्ट्रेलिया, नवीविरिया, दक्षिन अप्रिखा और इसके साथ साथ में ये काफी जगे दिखाई देगा परन्तु इसका ना तो कहीं पर भारत में सूतक माना जाएगा ना कहीं पर इसका कोई प्रभाव होगा तो इसलिए जब कोई सूतक नहीं होता है कोई ग्रहन नहीं होता है भारत में तो उसका कोई दोश यहाँ पर मानने नहीं होता है मित्रों ये हमने आपको जानकारी दी अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर कर सकते हैं किसी भी तरह का कोई भी पूजा, पाठ, यक्ड, अनुष्ठान इत्यादी के लिए आप स्री ब्रह्मावर्त, सनातंदर्म, वैदिक अनुष्ठान, संस्थान के माध्यम से जुड़ करके अनुष्ठान को संपर्न कर दा सकते हैं किसी भी तरह का ग्रेप्रवेश, पूजा, पाठ, निवपूजन, राम कथा, स्रीमत, भागवत कथा, इत्यादी के लिए आप इस संस्थान से जुड़ सकते हैं ये संस्थान आपका अपना संस्थान है आप तब इसे जीवन में मंगल हो इन्हें मंगल कामनाओं के साथ पुना मी लूँगा एक नए वीडियो में तब तक के लिए दीजे इजाज़त जै माता दी, जै मागन